जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी आज गुरुवार और श्री संभवनाथ भगवान का ज्ञान कल्याणक हम सबको चाहिए। ओम ह्रीं श्री संभवनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला अवश्य फेरें। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले खर्चे पर अंकुश लगाएं, सेवकों से नुकसान की आशंका। क्या करें? 21 बार नमोकार महामंत्र का उच्चारण अवश्य करें। वृषभ राशि वाले सावधान रहें, आज कोर्ट कचहरी से भी बचें, दूरी बनाएं। क्या करें? छोटे बच्चों को यथासंभव उपहार भेंट करें। मिथुन राशि वाले समय कमजोर है, चलते हुए कार्य भी आज रुक सकते हैं। क्या करें? ओम ह्रीं श्री पार्श्वनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला हल्की आवाज में फेरें। कर्क राशि वाले प्रयास करें, प्रॉपर्टी में आज भाग्य साथ देगा। क्या करें? श्री चंद्र प्रभु चालीसा 3 बार शाम के समय पढ़ें। सिंह राशि वाले कोशिश करें, जो मन में है मिलेगा, लेकिन प्रयास करना पड़ेगा। क्या करें? 10 मिनट का मौन 2 बार रखें। कन्या राशि वाले दिन साधारण है, क्रोध को काबू में रखना बहुत जरूरी। क्या करें? बड़ों की सलाह से कार्य करें। तुला राशि वाले तनाव से बचें, व्यापार में परेशानी हो सकती है। क्या करें? श्री विमलनाथ जी का चालीसा एक बार अवश्य पढ़ें। वृश्चिक राशि वाले क्रोध को पीने का प्रयास करें, वाहन तेज बिल्कुल ना चलाएं। क्या करें? गरीबों को यथासंभव भोजन कराएं। धनु राशि वाले स्वास्थ्य को लेकर गंभीर रहें, आलस्य से बचें। क्या करें? श्री मुनि सुव्रतनाथ जी का चालीसा हल्की आवाज में पढ़ें 2 बार। मकर राशि वाले आज यात्रा का योग बनता है, लेकिन विरोधियों से दूरी बनाकर चलें। क्या करें? रोली का टीका माथे पर लगाएं। कुंभ राशि वाले खटास को पैदा ना होने दें, जल्दबाजी ना करें। क्या करें? ओम ह्रीं श्री नमो सिद्धाणम की माला फेरें।
मीन राशि वाले विवेक से कार्य करें, परिजनों के साथ अधिक समय व्यतीत करें। क्या करें? 250 ग्राम लाल दाल दान करें किसी भी गरीब व्यक्ति को। राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखें, अगर आप अपने शुक्र ग्रह को मजबूत करना चाहते हैं तो अपने आसपास जस्मीन की खुशबू का प्रयोग करें। क्या होता है बंधुओं, हमारे जीवन में जितनी भी सुख सुविधाएं देने वाली वस्तु हैं, इनका प्रभाव शुक्र ग्रह से होता है। अगर हमारी कुंडली में शुक्र ग्रह अच्छा होगा तो हमें जितनी भी सुख सुविधा देने वाली वस्तुएं हैं वो आराम से प्राप्त होंगी। और आपको अगर अपना शुक्र ग्रह मजबूत करना है तो अपने आसपास जस्मीन की खुशबू या अगरबत्ती का प्रयोग करें। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है गुणमाला जैन जी ने इंदौर से। लिखती है, गुरुजी जय जिनेंद्र, क्या कालसर्प दोष जैन आगम में भी माना जाता है और इसका क्या समाधान है? क्या यह उपाय करके कुंडली से समाप्त हो सकता है? देखिए गुणमाला जी, मैं आपको बता दूं कि कालसर्प दोष एक ऐसा दोष है, ये कुंडली में जन्म से आता है और आखिर तक रहता है। और जैन ज्योतिष में भी कालसर्प दोष को माना गया है। तो अगर किसी कुंडली में कालसर्प दोष है तो उस व्यक्ति को चाहिए वह भगवान पार्श्वनाथ, भगवान नेमिनाथ और भगवान मल्लीनाथ की पूजा करे, उनसे संबंधित विधान करे, तो हम कालसर्प दोष का प्रभाव कम करने में कामयाब हो जाते हैं, उसका प्रभाव हमारे जीवन में कम हो जाता है। लेकिन ये ध्यान रखें, जिस भी कुंडली में कालसर्प दोष आता है वह जन्म से आता है और आखिर तक रहता है। किसी भी उपाय से हम इसको जड़ से समाप्त नहीं कर सकते। इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ आप सभी को जय जिनेंद्र।